आज ना हम दोनों माँ बेटी मिलके अपनी मम्मी की recipe को एंजॉय कर रहे हैं। हाँ जी हाँ, मेरी मम्मी को ना breakfast में ये खाना बहुत पसंद था और कभी-कभी तो हमारे टिफ़िन के बॉक्स में भी मम्मी यही देती थी और मेरे फ्रेंड्स भी बहुत एंजॉय करते थे। इतना ज़्यादा टेस्टी और इतना ज़्यादा यमी लगता है। तो आज यही recipe ना आज आप लोग के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। इतना जल्दी बन जाता है ना, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हो, बहुत जल्दी बनता है और बहुत टेस्टी भी है। और आप snacks की तरह इसे कभी भी बना सकते हो, शाम के इवनिंग snacks में भी खा सकते हो, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो हेलो गाइज़, मेरा नाम प्रिया है और आज की recipe बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। बेसिकली मेरे मम्मी पापा ना दोनों ही बंगाल से बिलोंग करते हैं और बंगाल का कल्चर है मूढ़ी तो वहाँ पे खाते ही हैं सभी, इतना ज़्यादा सब पसंद करते हैं। तो मेरे यहाँ मूढ़ी बहुत ज़्यादा ही खाया जाता था और रोटी के मुकाबले तो मूढ़ी और चावल ही ज़्यादा खाते थे सभी। तो मैं यहाँ पे क्या की ना, मैंने प्याज काट किया है, मीडियम साइज़ के चार प्याज मोटे मोटे पीसेस में कट करना है, तभी इसका मज़ा आएगा। और मैंने चने ना रात को ही भिगो के रख दिए थे, देखिए बहुत अच्छे से फूल गया है। अब देखिए यहाँ ना मैं मिर्ची ना इसी तरीके से डब्बे पे आ, अच्छे से स्टोर करके रखती हूँ, जिससे क्या होता है ना पंद्रह बीस दिन तक भी ये मिर्चियाँ ख़राब नहीं होती। देखिए अभी तक ताज़ा है। तो इस तरीके से आप स्टोर करके रख सकते हो मिर्चियों को। बस उसकी जो डंठल होते हैं ना वो निकाल दीजिएगा और उसके बाद ही रखिएगा। मिर्ची बहुत लंबे समय तक आपके फ्रेश रहेंगे। फिर ना मैं मिर्चियों के बीच में से कट लगा दे रही हूँ, इसी तरीके से आप भी कट लगाइएगा। फिर पैन में मैं यहाँ दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल रही हूँ। कोशिश कीजिएगा कि सरसों के तेल में ये recipe बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है। फिर यहाँ मैं दो चम्मच सरसों डाल रही हूँ, जिसे राई भी कहते हैं, छोटे चम्मच से डालना है। और यहाँ पे हींग डाल रही हूँ मैं चुटकी भर, और यहाँ जो मिर्चें कट करके रखे थे ना वो डाल देंगे। फिर प्याज जो मोटे मोटे कट किए थे वो भी डाल दूँगी और इसे अच्छे से भूनना है। इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा ट्रांसपेरेंट करना है। और फिर जो चने रखे थे वो डाल देंगे और नमक स्वाद अनुसार डालकर इसे हम दो तीन मिनट तक अच्छे से पकाएंगे स्लो फ्लेम में। बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बहुत ज़्यादा पकाने से चने हार्ड हो जाते हैं। फिर आप देखिए यहाँ पे हल्दी भी डालेंगे चुटकी भर। ऐसे तो हल्दी नहीं भी डालेंगे तो चलेगा, बट मैं डाल रही हूँ, कलर अच्छा आता है। ये देखिए चना तो बनकर रेडी हो गया है। अब दूसरे इंग्रेडिएंट की बारी आती है। तो यहाँ मैं murmura ले रही हूँ। बहुत जगह इसे खजाड़ी भी कहते हैं, मेरे ससुराल में तो खजाड़ी कहते हैं, मैं इसे मूढ़ी कहती हूँ, बहुत जगह मुरमुरे भी कहते हैं। तो उसी पैन में ना मैं एक चम्मच तेल डाल दी और एक लाल मिर्च, हींग और चुटकी भर हींग डालना है। फिर थोड़ी सी चुटकी भर यहाँ पे सरसों के दाने मतलब राई के दाने डाल रही हूँ। और करी पत्ता ना मैं स्टोर करके रखती हूँ सुखा के, वो डाल दिया। और यहाँ पे मैं हल्दी डाल रही हूँ और अच्छे से भून लूँगी। और हल्दी जल्दी डालने के बाद तुरंत ही मूढ़ी डालना है, नहीं तो हल्दी जल जाएगा। और फिर अच्छे से इसे मिक्सअप कर देना है सभी को। और फिर चुटकी भर नमक डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो डालिए वरना स्किप भी कर सकते हैं। और देखिए ना मैं इसे अच्छे से इस तरीके से हिलाने की कोशिश कर रही हूँ, थोड़ा स्टाइल मार रही हूँ, बट हो तो नहीं रहा मेरे से, बट करने की कोशिश कर रही हूँ। ये देखिए बहुत अच्छे से यहाँ पे मूढ़ी भी, फ्राई मूढ़ी रेडी हो गई है और हमारा फ्राई चना भी रेडी हो गया है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है गाइस। यहाँ कटे हुए कच्चे प्याज के साथ सर्व किया है मैंने। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए आपको बहुत ज़्यादा ये recipe पसंद आएगी। फ्राई मूढ़ी विथ फ्राई चना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये बंगाल में ना बहुत ज़्यादा खाया जाता है। आप लोग ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताइएगा ना। और recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा ना, आपके एक लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलती है। और ऐसी ही प्यारी प्यारी रेसिपीज़ मैं आपके लिए हर रोज़ लाया करूँगी। यहाँ देखिए मैं अपनी बेटी को खिला रही हूँ और पूछ रही हूँ कि कैसा लगा, तो वो बोल रही है उसको बहुत अच्छा लगा। वो चना तो नहीं खा रही थी इतना, बट मूढ़ी उसको बहुत ज़्यादा पसंद आया। क्योंकि आप चाहो ना, अगर आपको चना सॉफ्ट चाहिए तो आप कुकर में तीन चार सीटी लगा लीजिएगा, उसके बाद इसे फ्राई कीजिएगा। बट हमारे यहाँ चना ऐसे ही बनाया जाता है, यकीन मानिए ऐसे भी बहुत टेस्टी बना था और सॉफ्ट भी हो गया था चना। बस ज़्यादा चने को भूनिएगा नहीं, बस ये टिप को याद रखिएगा। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में नई recipe के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.